air india की फ्लाइट में 24 घंटे की देरी के बाद एसी के बिना कई यात्रियों के बेहोश होने की खबर सामने आई। बिना एयर कंडीशनिंग के विमान के अंदर इंतजार करते समय कुछ लोग बेहोश हुए। यात्रियों को उतार दिया गया। पूरा मामला जानते हैं। यात्रियों ने दावा किया कि दिल्ली से सैन फ्रांसिस्को जाने वाली air india की उड़ान में गुरुवार को 24 घंटे की देरी हुई, जिससे बिना एयर कंडीशनिंग के विमान के अंदर इंतजार करते समय कुछ लोग बेहोश हो गए। कई लोग अपनी दुर्दशा को बताने के लिए ट्विटर पर गए। उन्होंने जो दृश्य साझा किए, उनमें विमान की ओर जाने वाली एक गली में यात्रियों को इंतजार करते हुए देखा जा सकता है।
सर आप ये देखते हैं यहाँ पे छोटे छोटे इतने छोटे छोटे बच्चे हैं ना तो यहाँ पे कोई रोक पा रहे हैं। यहाँ पे देखो इतनी गर्मी है, बच्चे इतनी गर्मी चिल्ला रहे हैं, ना तो ये बाहर निकलने दे रहे हैं और ना ही अंदर जाने दे रहे हैं। कोई जवाब ही नहीं दे दे पा रहा है आपका क्रू मेंबर किसी भी चीज़ के लिए। आप यहाँ पे देख सकते हैं।
एयरलाइंस के सूत्रों ने बताया कि परिचालन संबंधी मुद्दों के कारण उड़ान में देरी हुई। इसके बाद air india ने सभी यात्रियों को पूरा रिफंड और होटल में रुकवाने का ऑफर भी किया। हालाँकि एयरलाइंस की ओर से अभी तक कोई आधिकारिक बयान दिया नहीं गया है। पत्रकार श्वेता पंजू ने ट्विटर पर लिखा, air india की उड़ान में कई घंटों की देरी हुई और दिल्ली के इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर यात्रियों को विमान में चढ़ने और बिना एयर कंडीशनिंग के बैठने के लिए मजबूर किया गया। उन्होंने दावा किया कि कुछ लोगों के बेहोश हो जाने के बाद यात्रियों को विमान से बाहर निकाला गया। क्या आप जानते हैं, एविएशन इंडस्ट्री ने पिछले साल तकनीकी गड़बड़ियों के 478 मामले दर्ज किए हैं। इंडिगो air india इस लिस्ट पे टॉप पर है। जनवरी 2023 से जनवरी 2024 तक की अवधि को कवर करने वाले डेटा में 246 गड़बड़ियों के साथ इंडिगो एयरलाइंस सबसे ज्यादा प्रभावित एयरलाइंस है। वहीं आपको बताते हैं कि air india को तिरसठ तकनीकी खराबी का सामना करना पड़ा है, विस्तारा को उनासी, स्पाइस जेट को सैतालीस, एयर एशिया इंडिया लिमिटेड को 22, वहीं अलायंस एयर को सात, अकासा एयर को छह, फ्लाई बिग को पांच, ब्लू हार्ट एविएशन को दो और ग्राउंडेड गो फर्स्ट को एक तकनीकी खराबी का सामना करना पड़ा है। खैर, इस खबर में बस इतना ही। बाकी ऐसी और खबरों के लिए भी देखते रहिए jansatta. शुक्रिया।